पिता थे किसान, आर्थिक स्थिति थी कमजोर, लेकिन बाबूजी के नेक इरादे ने बेटे को बनाया पी सी एस। दिगंबर सिंह कुशवाहा मैं पोस्ट ग्रेजुएट की परीक्षा देकर जो ही फुर्सत पाया, उसके तत्काल बाद बाबूजी का आदेश हुआ कि तुम गोरखपुर छोड़ दो और बनारस, इलाहाबाद, दिल्ली या लखनऊ में से जो तुमको अच्छा लगे कंपटीशन की तैयारी के लिए वहाँ चले जाओ, क्योंकि तुम पाँच साल के गोरखपुर में रह रहे हो। मित्र मंडली तुम्हारी अब तक केवल पढ़ाई के लिए थी, अब प्रतिस्पर्धा लायक नहीं है। उपरोक्त आदेश के अनुपालन में काफ़ी सोच विचार के बाद अपने कपड़े, एक चादर, स्टोव, छोटा या सा मैच, कुछ किताबें और जरूरी सामान लेकर बस इससे इलाहाबाद के लिए चल दिया। वैसे गोरखपुर व इलाहाबाद जाने के बीच एक और रोचक एवं मेरे लिए दुखद घटना है, जो कभी टाइम मिला तो जरूर पोस्ट करूंगा। कुछ दिन बाद ही मैं गोरखपुर में जरूरी सामान लाद कर बस से इलाहाबाद सुबह पाँच बजे ही पहुंच गया और एक नेक दिल इंसान श्री मनोज भैया की मदद से दारागंज में उनके एक रिश्तेदार के यहाँ शरण लिया। वैसे वहाँ पहले से कोई मकान या कमरा बुक नहीं था, न ही कोई मुझको जानता था। मनोज भैया के रिश्तेदार संजय भैया का पता पूछते हुए दारागंज पहुंच गया। उनके द्वारा मेरी मदद करते हुए आश्रय देने के साथ ही एक कमरा किराए पर दिलवा दिया गया। यहाँ पर गोरखपुर के पढ़ाई संबंधी सामान्य माहौल की तुलना में मुझको इलाहाबाद का माहौल समझने में दिक्कत महसूस होने लगी। कुछ दिन के बाद सबसे मिलना जुलना शुरू हुआ। इस दौरान एक बात लगभग सभी में कॉमन लगी कि ज़्यादातर अभ्यर्थी तीन चार वर्षों से तैयारी कर रहे थे और उससे भी ज़्यादातर वही से स्नातक एवं पी जी कर रहे थे। जिससे पूछूं कि कब से आप तैयारी कर रहे हो तो सभी एक ही बात बताए कि कई वर्षों से तैयारी कर रहा हूँ, लेकिन मेरी कुछ आर्थिक सीमाएं थी जो अन्य लोगों से भिन्न थी। इस प्रकार कुछ दिन तक मिलने एवं तैयारी करने वाले लोगों से मिलने जुलने का कार्यक्रम चलता रहा। मैं जब भी किसी से मिलता था सभी मुझसे ज्ञान से ज़्यादा महसूस होते थे। दिन तो दिन, यहाँ तक जब भी रात में जागता था तो ज़्यादातर छात्र लेट नाइट पढ़ाई करते थे। मुझको महसूस हुआ कि मैं तो इन अभ्यर्थी को अपेक्षा कम ज्ञान रखता हूँ और दूसरा मैं इतना मेहनत शायद नहीं कर पाऊँगा। साथ ही साथ बाबूजी की आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी भी नहीं है कि मुझको पाँच छः साल तक पढ़ा सके। ये बातें सोचकर मैं निराश हो गया और सोचा कि इतने वर्षों तक बाबूजी को मुझे पढ़ा नहीं कर पाएंगे और जो लोग इतने सालों से यहाँ रह कर तपस्या कर रहे हैं शायद मैं उनसे कम्पीट नहीं कर पाऊंगा। कई रातें व दिन यही सोचते हुए निकल गए। अंत में मेरे दिल ने फैसला किया कि दिगंबर, ये नीली बत्ती आपके वश के बाहर है। आप अपने बाबूजी का पैसा व अपना टाइम बेवजह खर्च करेंगे जिसका कोई धनात्मक रिजल्ट नहीं आने वाला है। बहुत सोच विचार व मनन करके उपरांत जो मुझको अच्छा लगा उसके अनुसार एक निर्णय लिया। भविष्य के बहुत ऊंचे सपने को तोड़ते हुए उसी रात बाबूजी को एक लंबा पत्र लिखा कि बाबूजी, आप, आपने कुछ बनने के लिए मुझको इलाहाबाद भेज दिया है, लेकिन यहाँ पर तैयारी करने वालों की संख्या लाखों में है और ज़्यादातर अभ्यर्थी काफ़ी दिनों से तैयारी कर रहे हैं जो मुझसे काफ़ी तेज व आर्थिक रूप से आगे हैं। पी सी एस बनने में टाइम और पैसा बहुत लगेगा और इतना समय और पैसा खर्च करने के बावजूद भी जहाँ चार लाख अभ्यर्थी फॉर्म भरते हों और पोस्ट केवल दो सौ के करीब हो, कोई गारंटी नहीं है कि मैं ये कंपटीशन निकाल भी पाऊंगा। और इतने साल के बाद यदि असफलता हाथ लगी तो आपको एवं मुझको ज़िंदगी भर पछतावा एवं अफसोस होगा। साथ ही साथ पूरा परिवार, रिश्तेदार व गांव वाले भी आपके ऊपर हंसेंगे कि इतना पैसा बर्बाद किया और कुछ भी नहीं बन पाया, बल्कि इस पैसे को खेत में लगा देता तो कुछ काम बन जाता। अतः मैं गांव आ रहा हूं और जो कुछ खेती उस उसको करूंगा, लगता है कि अधिकारी बनना मेरे वश का नहीं है। इसी तरह का पत्र मजनून लिखकर लिफाफा बंद कर मैं जाकर पोस्ट कर दिया और इसके बाद जरूरी सामान, खास तौर पर किताबें पैक कर सुकून भरी नींद से सो गया और पढ़ाई लिखाई बंद करके बाबूजी के जवाब का बेसब्री से इंतजार करने लगा कि ज्यों ही जवाब आए कि बेटा तुम गांव आकर खेती करो, मैं बिना वक्त गंवाए अपने गांव लौट जाऊं। पढ़ाई लिखाई पूर्णतः बंद कर दिया और निश्चित भाव से बाबूजी के अनुमति पत्र की प्रतीक्षा करने लगा। करीब आठ दिन बाद बाबूजी का मोटा बंद लिफाफा प्राप्त हुआ। मैं पूर्णतः आश्वस्त था कि पिताजी गांव आने की अनुमति जरूर दे दिए होंगे, लेकिन पत्र का जवाब कुछ और ही निकला और इस प्रकार था। प्रिय दिगंबर, आपका पत्र मिला। मैं बहुत बड़ा लिखा नहीं हूँ, लेकिन आपसे ज़्यादा अनुभव है। पहली बात तो ये कि मैं आपको अधिकारी बनाने नहीं भेजा हूँ, आपके हाथ में केवल मेहनत है। अतः जब एक तक आपका अपना मन करे चिंता मुक्त होकर परिश्रम करिए और जाएगा तो बहुत अच्छा नहीं होगा, तो मैं आपसे कभी इस बारे में दोष नहीं दूंगा। दूसरी बात पैसे की है तो मुझसे बन पड़ेगा और जब तक जिंदा हूँ अपील करता रहूँगा। तीसरी बात घर जाकर खेती करने का है, जो खेती है वो वही रहेगी, नहीं होने के बाद आप खुशी से कर लीजिएगा, कोई नहीं रोकेगा। अंतिम बात कि रिश्तेदार गांव वाले कुछ नहीं बनने पर ताने मार कर हंसेंगे, तो मैं उसका जवाब दे दूंगा। आप मन लगाकर अपने स्वास्थ्य को ध्यान रख, में रखते हुए सभी संदेह को हटाकर अच्छी नीयत से परिश्रम करिए। पत्र तो काफ़ी बड़ा था, लेकिन पढ़ते पढ़ते मेरी सिसकियां प्रारंभ हो गई थी और आंखों में आंसू अविरल निकलने शुरू हो गई थी। मेरे बाबूजी उस समय के केवल पाँचवीं पास थे, लेकिन उनके विचार बहुत ही अच्छे थे। पत्र पढ़ने के बाद सभी सामान पुनः अपने आप खुल गए और उत्साह इतना था कि मैं सुबह पाँच बजे उठ जाता था और रात ग्यारह बजे तक कुछ घंटे का आराम लेते हुए कभी भी बारह घंटे से कम नहीं पढ़ा। परिणाम यह रहा कि पहले वर्ष से ही चयन होना प्रारंभ हो गया और कई बार फाइनल सिलेक्शन भिन्न भिन्न पदों पर हुआ। आज उनकी बदौलत मैं पुलिस अधिकारी हूँ और अपने परिवार के साथ खुशहाल जीवन व्यतीत कर रहा हूँ। उनका त्याग, आदेश एवं सलाह आज भी याद है। उस महान व्यक्ति की आज प्रथम पुण्यतिथि है, जिनको मैं हमेशा नमन एवं याद करता हूँ।
सर, आज फादर्स डे है और फादर्स डे पर आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं यहाँ पे आ, मैं यहाँ पे एडिशनल एस पी दिगंबर कुशवाहा औरैया हूँ। मेरा बैच उन्नीस सौ चौरानवे बैच है। मैं जिला देवरिया का रहने वाला हूँ। फादर्स डे पर सभी को बधाई देता हूँ। साथ ही साथ मैं अपने पिताजी को याद करते हुए एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहता हूँ कि फादर्स ऐसा इंसान होता है कि जो अपने बच्चों में चालीस साल के एक्सपीरियंस को वो चाहता है कि हमारे छोटे बच्चे में बारह साल के बच्चे में चालीस साल का एक्सपीरियंस आ जाए। यानी मात्र वही एक होता है, माँ बाप होते हैं जो भलाई चाहते हैं।
एक मैं अपनी कहानी सुनाना चाहता हूँ। जब मैं ग्रेजुएशन के बाद फिर पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया था और मेरे पिताजी ने कहा कि तुम यहाँ से कहीं दूर चले, चाहे इलाहाबाद चले जाओ, बनारस चले जाओ, दिल्ली लखनऊ चले जाओ। मैं गोरखपुर में पढ़ता था, तो उन्होंने मुझको कहा कि कहीं दूर चले जाओ थोड़ा सा कंपटीशन तैयारी करने। मैं एक जगह गया जहाँ पे वहाँ पे बहुत लाखों बच्चे कंपटीशन तैयारी कर रहे थे। मैं जिससे पूछता था कितने से तैयारी कर रहे हो, कहता था सात साल से, कोई दस साल से। तो मुझे लगा कि मेरे पिताजी इतने ज़्यादा पैसे वाले नहीं हैं कि मैं इतने साल तक तैयारी कर पाऊँगा। तो मैंने पिताजी को एक बहुत बड़ा लेटर लेटर लिखा कि यहाँ पे सात से आठ साल से दस साल से तैयारी करने में तो हुए नहीं हैं। मैं तो देहात का रहने वाला हूँ, एकाएक आया हूँ और आपका मैं रुपया बहुत दिन तक खर्च कराऊँगा और मुझसे हो नहीं पाएगा। मैं सारा अपना बोरिया बिस्तर लेकर के वापस गांव आ रहा हूँ और जो थोड़ी बहुत खेती है मैं खेती करूँगा, मैं हो नहीं पाऊँगा। उसके बाद मैंने सामान सारा बांध दिया अपना। अब बांध करके ये वेट करने लगे पिताजी का लेटर आएगा और मैं लेटर पढ़ते तुरंत ट्रेन पकड़ के गाँव चला जाऊँगा। एक हफ्ते बाद, उस समय जिस समय मैं तैयारी करता उसमें मोबाइल फ़ोन नहीं हुआ करते थे, चिट्ठियाँ लिखी जाती थी। एक चिट्ठी बहुत लंबी सी लिखवा के उन्होंने भेजा था कि मैं मैं तुमको पी सी एस बनने भेजा ही नहीं हूँ, मैं तुमको केवल तैयारी करने भेजा हूँ। जब तक तुम्हारी एज है तब तक तैयारी करो, न होगा तो मैं गांव वालों को मैं जवाब दे दूंगा, जो हमारे पास पैसा मैं तुम तैयारी करा रहा हूँ। और जहाँ तक खेती करने की बात है, खेती तो कहीं जा नहीं रही है, नहीं होगा तो तुम चले आना। और इस घटना ने मुझको पुनः जो बोरिया बिस्तर किताब बांध के मैं रखा था पुनः वापस मैंने खोल दिया। और खोलने के बाद मैंने तुरंत तैयारी शुरू की। बारह से चौदह घंटे पढ़ाई के बाद मेरा फर्स्ट ईयर में ही अकाउंट अफसर, सेकंड बार में डिप्टी एस पी, थर्ड बार में मैं पहले आई ए एस का इंटरव्यू दिया, नहीं हुआ। ये उनकी महिमा थी, मेरे पिताजी का त्याग था, जो मेरे पर भरोसा करते हुए इतना बड़ा पहले ए, समय दिया। अन्य लोग पर क्या करते हैं कि मैं अभी कहूँगा कि अपने बच्चों से बहुत ज़्यादा पूछताछ मत करिए, उसको पढ़ाई का सहयोग दीजिए। मेरे भी पहले दो बच्चे हैं, जैसे मेरे पिताजी वही उसे मेरे भी दो बच्चे हैं, मैं भी किसी का पिता हूँ। तो कोशिश पिता की यही रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने बच्चों को सुरक्षित भविष्य दे सके, उसको उन्नति की राह दिखा सके और कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान दे सके। धन्यवाद।